तो फ्रेंड्स, आज मैं बना रही हूँ बहुत ही टेस्टी sheer khurma. इसे हम बिल्कुल क्रीमी और थिक बनाएंगे, वो भी बिना कोई मावा के। तो चलिए जल्दी से रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ थोड़े ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, थोड़े से बादाम, पिस्ता, खरबूजे के बीज, थोड़ा सा सूखा नारियल, दो छुहारे, थोड़े से किशमिश, काजू और चिरौंजी। अब सबसे पहले ड्राई फ्रूट्स को भुनेंगे। तो यहाँ पैन में दो बड़े चम्मच घी लिया है। सबसे पहले बादाम, पिस्ता और काजू को डाल देंगे। बाकी के चीज़ों को हम बाद में डालेंगे क्योंकि बचे हुए चीज़ों को भुनने में ज़्यादा समय नहीं लगता है। और आधे मिनट के लिए इसे मीडियम फ्लेम पर भून लें। अब बचे हुए ड्राई फ्रूट्स को भी हम इसी में डालकर आधे मिनट के लिए भून लेंगे। इस तरह से ड्राई फ्रूट्स अगर भूनकर डालें तो सीरे का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और इसे चलाते हुए थोड़ा गोल्डन होने तक भून लें। ड्राई फ्रूट्स को जलाएं ना। ये भुन चुके हैं तो अब निकाल लेंगे। और इसी बचे हुए घी में हम सेवई को भी भुनेंगे। यहाँ मैंने बारीक वाली सेवई ली है, आप चाहें तो इससे मोटी जो सेवई आती है वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दोनों में सीरा अच्छा बनता है। अब सेवई को भी हम दो मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर चलाते हुए अच्छी तरह भून लेंगे। सेवई को सावधानी पूर्वक भुनें क्योंकि यह बहुत बारीक होती है, तो चलाते हुए इसे दो मिनट के लिए भून लें। ज़रा सा भी इसे ना छोड़ें। जैसे ही यह थोड़ा गोल्डन हो जाए तो इसे हम निकाल लेंगे। अब दूध को गर्म होने के लिए रखा है। यह करीब एक केजी से थोड़ा ज़्यादा दूध है और इसे 10 मिनट के लिए हम अच्छी तरह पका लेंगे। इसे पकाते हुए 10 मिनट हो चुके हैं। तो अब इसे थिक और क्रीमी बनाने के लिए मैंने यहाँ थोड़े से नॉर्मल चावल को धोकर 20 मिनट के लिए भिगोकर रख दिया था और चावल डालकर चला लें। फ्रेंड्स, अगर आप सीरे में थोड़ा सा चावल डालेंगे तो उससे सीरे का टेस्ट बहुत ही थिक और क्रीमी आएगा और बहुत ही टेस्टी बनती है। और साथ ही ये भुने हुए ड्राई फ्रूट्स भी डाल देंगे और इन सबको डालकर हम 15 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर अच्छी तरह से पका लेंगे। इसे पकाते हुए 15 मिनट हो चुके हैं। दूध भी हमारा थिक होने लग गया है, साथ ही चावल भी पक चुके हैं। तो अब ये भुना हुआ सेवई डाल देंगे और सेवई डालकर अच्छी तरह से चला लें। और अब इसमें हम चीनी डालेंगे। तो यहाँ मैं तीन चौथाई कटोरी चीनी का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप अपने टेस्ट के हिसाब से ही चीनी डालें, पर सीरा थोड़ा मीठा ही अच्छा लगता है। सेवई और चीनी डालने के बाद इसे हम तीन से चार मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर और पका लेंगे। इस सेवई को पकने में बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता है।
दूध उबलने के बाद इसे हमने टोटल 20 मिनट पकाया है। सेवई हमारी अच्छी तरह से पक चुकी है। तो अब इसमें थोड़ा सा इलायची पाउडर डालेंगे। आप चाहें तो रोज़ वाटर या फिर केवड़ा वाटर भी थोड़ा डाल सकते हैं। और इसे दोबारा से अच्छी तरह चला लें। तो बहुत ही स्वादिष्ट sheer khurma बनकर हमारा तैयार है। आप इसे गर्मा गर्म सर्व करें या फिर आप इसे ठंडा खाना पसंद करते हैं तो ठंडे होने के बाद थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रख दें। और अगर रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। और आप सभी को ईद मुबारक।